Hello Foodies, मैं हूँ किरण, Home Made Foodie में आपका स्वागत है।
आज मैं आपके लिए methi matar malai की recipe लेकर आई हूँ। Recipe देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि रोज़ नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सब्जी। और इसके लिए मैंने अब सबसे पहले मैं आपको मेथी के पत्ते तोड़ना बताऊंगी, किस तरीके से मेथी को साफ़ किया जाता है। ये देखिए, इस तरीके से पहले पत्तों को, हरे हरे पत्ते जो होते हैं उन्हें अलग कर लेना है और डंडियों को अलग कर देना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए पत्ते बिल्कुल अलग-अलग करने हैं, इसमें डंठल नहीं आने चाहिए। ये देखिए इस तरीके से पत्ते पहले तोड़ लेने हैं ये। और जो ये बेकार के पत्ते होते हैं इन्हें हम फेंक देंगे। मोस्टली जो नीचे के तरफ पत्ते होते हैं वो बेकार ही होते हैं या पीले पड़े हुए होते हैं या गले हुए होते हैं, तो उनको हमें अलग कर देना है। और मैंने इसे पत्तों को अच्छे से धो लिया है और धोकर फिर उसके बाद इसे बारीक बारीक काट लिया है इस तरीके से। और ये मैंने लिए हैं मटर, ये ताज़ी मटर हैं, तो आप चाहो तो इन्हें बॉईल करके भी आप ले सकते हो। मैंने बॉयल नहीं किया है, मैंने बिना बॉयल किए हुए लिए हैं। और अब इसके लिए हम लेंगे, ये टमाटर लिए हैं मैंने, ये दो टमाटर बड़े वाले लिए हैं, उन्हें मैंने काट काट लिया है बारीक बारीक। और प्याज को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है और साथ में मैंने काजू लिए हैं और हरी मिर्च को भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। सबसे पहले हम फ्राई पैन में मेथी को थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा इसे हमें भूनना है। ये देखिए थोड़ी नरम कर लेना है इसे, थोड़ा इसका कड़वापन इससे निकल जाता है। ज़्यादा देर नहीं करना है हमें, सिर्फ पाँच सात मिनट के लिए ही इसे हल्का सा भून लेना है। और इसमें मैंने इसमें मैंने ना घी तेल कुछ नहीं डालना, इसे ऐसे ही भूनना है। चलिए अब मैंने कढ़ाई भी रख दी है, उसमें तेल डाल दिया है दो चम्मच के करीब। और इसमें अब हम डालेंगे दो दो मैंने इलायची डाल दी है छोटी वाली, और साथ में मैंने डाला है जीरा और साथ ही डाल दिया है प्याज। प्याज मैंने रफली चॉप किया था तो वो डाला है। अब इसे हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। इसे भी हल्का सा नरम होने तक हम भूनेंगे। साथ में मैंने इसमें डाल दिए हैं हरी मिर्च, काजू और साथ ही अब डाल दिया है नमक। एक चम्मच के करीब मैंने इसमें नमक डाल दिया है। वन फोर्थ स्पून के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच के करीब मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है। इसमें मसाले बहुत ही कम यूज़ होते हैं और अगर आप चाहो तो इसमें लाल मिर्च ऐड करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हो।
इसे अब मसालों के साथ थोड़ा सा हम भून लेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे कवर कर देंगे। पाँच सात मिनट के बाद ही हम इसे फिर से चेक करेंगे। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। टमाटर जो है नरम हो चुके हैं। थोड़ा सा मसाला जो है वो भुन चुका है। ये देखिए, इस तरीके से स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा नरम कर लेंगे इन्हें और इन्हें हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे सारे मसाले को। ये देखिए, अब हम इसे पीस लेंगे। ये देखिए, सारा मसाला मैंने पीस लिया है। देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बना है और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। यही कलर मुझे चाहिए था। ये देखिए, अब हम कढ़ाई में, उसी कढ़ाई में ही इसे सारे पेस्ट को डाल देंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए, ये जो मसाला इसमें थोड़ा सा लगा रह गया है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। हल्का सा ही इसे चलाना है, ज़्यादा देर नहीं हमें भूनना है क्योंकि हमारे मसाले जो हैं पहले भी हम भून चुके हैं उनको। अब हम इसमें डाल देंगे जो मेथी हमने सौटे की थी वो सारी मेथी हम इसमें डाल देंगे। अब साथ ही इसमें डाल देंगे मटर। मैंने आधा किलो के करीब मेथी ली थी और 250 ग्राम के करीब ही मैंने मटर लिए हैं। इन दोनों को डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा ही मैं पानी इसमें ऐड करूँगी। पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालते हैं, बस थोड़ा सा ही ऐड करना है। ये देखिए, बस इसे अब फिर से पाँच मिनट के लिए हम कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट के बाद ही देखिए सब्ज़ी हमारी पक चुकी है। अब इसमें डालेंगे चीनी। थोड़ी सी मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है, कम से कम एक चम्मच के करीब ही मैंने चीनी डाली है। चीनी डालना ऑप्शन है, अगर आप डालना चाहें तो डाल दीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। थोड़ा सा मैंने इसमें क्रीम डाल दिया है। अब इसे थोड़ा सा चला देंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त सब्ज़ी बनी है, बहुत ही खुशबू अच्छी आ रही है, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी है। तो एक बार घर में ज़रूर ट्राई करना। और ये मैंने ली है सूखी मेथी, जिसे मैंने कसूरी मेथी भी कहते हैं जिसे, उसे भी डाल देंगे। इसे मैंने तवे पर अच्छे से भून लिया था और उसे अच्छे से मैश करके फिर मैंने इसमें डाल दिया है। हाथों से ही अच्छे से इसे मैश करके डाल देना है।
बस अच्छे से मिक्स करके इसे कवर कर देना है। लीजिए सब्जी हमारी तैयार है। अब हम गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी recipe? अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, जाकर ज़रूर चेक करें। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ।